नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों, आज हम bsc second year paper 3 mechanics का Unit 5 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। आज जो क्वेश्चन बताने वाले हैं प्यारे बच्चों, बिल्कुल इसको करके जाना है और 100% आपके एग्जाम में आना है। तो चलिए आइए देखते हैं, और देखने के पहले हमारे इस video lecture को, हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए देखते हैं प्यारे बच्चों, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर सीन हो रहा है, देखिएगा। एक कण आकाश में अचल गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में ऐसे माध्यम में गति करता है जिसके प्रतिरोधी बल उसके वेग के समानुपाती है, कण की गति की विवेचना करना है। ठीक है प्यारे बच्चों, दूसरा हमारे पास है, जब गुरुत्वीय आकर्षण में कोई कण ऊर्ध्वाधर यू वेग से ऊपर की ओर प्रक्षेपित किया जाए और माध्यम का प्रतिरोधी बल उसके वेग के समानुपाती हो तो कण की गति की विवेचना करना है। दिख रहा है ना सबको? बिल्कुल। नेक्स्ट हमारा है प्यारे बच्चों, एक कण वी वेग से एक चिकने क्षैतिज समतल पर ऐसे माध्यम में प्रक्षेपित किया जाता है जिसकी प्रति इकाई संहति पर प्रतिरोध के है। दर्शाइए कि टी समय के पश्चात कण के वेग v और इस समय चली गई दूरी s निम्नांकित में से दी जाती है। V is equal V into E to the power minus K T, या इसी को हम राइट करते हैं प्यारे बच्चों S is equal V upon K bracket में 1 minus E power minus K T. आया समझ में? बिल्कुल आप स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, दिख रहा है ना? बिल्कुल दिख रहा होगा। देखिए नेक्स्ट है गुरुत्वीय आकर्षण में, देखिए गुरुत्वीय आकर्षण में एम संहति का एक कण ऊर्ध्वाधरता ऊपर की ओर प्रक्षेपित किया जाता है, वायु का अवरोध वेग का एम के गुना है। यदि v सीमांत वेग तथा लेमडा भी प्रारंभिक वेग है तो दर्शाइए कि कण द्वारा प्राप्त महत्तम ऊंचाई है ना v square, v square upon g lambda minus ten g one plus lambda, sorry lambda minus log one plus lambda है। ठीक है प्यारे बच्चों, बस इसी ढंग से आपको करना है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारे पास है, देखें कोई कण गुरुत्व के अंतर्गत एक माध्यम जिसका अवरोध वेग के वर्ग के अनुक्रमानुपाती है, एक दूरी गिरता है। यदि कण द्वारा प्राप्त वास्तविक वेग v हो, इसके द्वारा प्राप्त वेग है ना v0, वह वेग ही जबकि अवरोधी माध्यम नहीं होता है तथा गतिमान v हो तो दर्शाइए कि v square upon v zero square is equal one minus one by two, v zero square upon v square plus one by two into three, v zero power four upon v power four minus one by two into three into four, v zero power six upon v power six. आया समझ में? बिल्कुल स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। नेक्स्ट हमारे पास है प्यारे बच्चों, देखिएगा एक कण गुरुत्व के अंतर्गत एक माध्यम जिसका अवरोध वेग के वेग से वर्ग के समानुपाती है में गति कर रहा है, हमें गति ज्ञात करना है, गति की विवेचना करना है। नेक्स्ट हमारे पास है एक कण एक केंद्रीय त्वरण P के माध्यम जिसका अवरोध K है में गति करता है, दर्शाइए कि इसके वेग के पथ का समीकरण d square u upon d theta square plus u is equal P upon h square u square e to the power two K S होता है। ठीक है, इसको भी स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी। चलिए प्यारे बच्चों, नेक्स्ट हमारे पास है, देखें तरल की एक गोलाकार बिंदु वाष्प में गिरते हुए संघनन द्वारा सी की अचर दर से द्रव्यमान प्राप्त करती है। दर्शाओ कि विराम में गिरते हुए टी समय बाद इसका वेग one by two G T bracket में one plus M upon M plus C T. बिल्कुल करके जाइएगा इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। वर्षा की एक बूंद जो स्वतंत्रता पूर्वक गिर रही है, प्रत्येक क्षण आयतन में एक वृद्धि जो उस क्षण पृष्ठ का लेमडा गुना है ग्रहण करती है। टी समय पश्चात वेग ज्ञात करना है, टी समय में गिरी हुई दूरी भी ज्ञात करना है। बस इसी ढंग से काम करते जाना है प्यारे बच्चों। नेक्स्ट हमारे पास है, देखिए यदि एक कण त्रिविम दिशा में गतिमान है तो कार्तीय निर्देशांकों के पदों में किसी कण का त्वरण ज्ञात करना। ये 10, 11 और 12 क्वेश्चन बिल्कुल आपको करके जाना है, एक बिल्कुल आना है आपके एग्जाम में। दूसरा ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट है, ध्रुवीय निर्देशांकों या गोलीय निर्देशांक, ठीक है, के पदों में किसी कण का त्वरण ज्ञात कीजिए। नेक्स्ट हमारे पास है बेलनी निर्देशांक के पदों में किसी कण का त्वरण ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसको स्क्रीनशॉट लीजिएगा। नेक्स्ट हमारे पास है प्यारे बच्चों, देखो एक कण अर्धगोले जिसकी अक्ष ऊर्ध्वाधर है तथा शीर्ष नीचे की ओर है के आंतरिक चिकनी पृष्ठ के अनुदिश एक कण क्षैतिजतः प्रक्षिप्त किया गया है। प्रक्षेप बिंदु निम्नतम बिंदु से कोणीय दूरी बीटा पर है। दर्शाई की प्रारंभिक वेग जिसके कण अर्धगोले के कण अर्धगोले के किनारे रिम तक चढ़ सके square root two A G sec beta है। ठीक है, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट हमारे पास है प्यारे बच्चों, चलिए देखिएगा लास्ट क्वेश्चन है आपका, एक कण एक चिकने गोले पर केवल पृष्ठ के दबाव के अंतर्गत अन्य कोई बल नहीं गतिमान है, दर्शाई कि इसका पथ समीकरण cot theta is equal cot beta cos phi द्वारा प्राप्त होगा, जहां थीटा और फाई कण के कोणीय निर्देशांक है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो सबका आपने स्क्रीनशॉट लिया। और बच्चों हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन BSc फाइनल में, bsc second year में, बीएससी फर्स्ट ईयर में बहुत यूनिवर्सिटी में एग्जाम हो चुका है, बिल्कुल आ रहा है, आपको बिल्कुल इसको करके जाना है, <clears throat> याद रखिएगा। ठीक है प्यारे बच्चों, यदि चलिए आज का क्लास हम यहीं तक रखें। यदि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।